हेलो हमारे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से BHARSHVA ACADEMY में। आज की इस वीडियो में हम लोग class 9 का हिंदी सब्जेक्ट का Answer Key करने वाले हैं, जो आप लोग का परीक्षा 11 November को हुआ है, उसी का हम लोग इसमें Answer Key देखने वाले हैं। ठीक है, तो आप लोग मिला लीजिए, बहुत बच्चों को पता होगा इसका आंसर, लेकिन ये वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आप लोग का जो वार्षिक परीक्षा है उसमें भी कहीं ना कहीं यहीं से क्वेश्चंस रहेगा, तो उसको एक बार आप लोग कंफर्म हो जाइए, देख लीजिए। ठीक है, इस वीडियो में आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों का Answer Key मिलेगा, साथ में आपको इसका PDF भी DOWNLOAD करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां से आप लोग PDF DOWNLOAD करके अपना वार्षिक परीक्षा की तैयारी और अच्छा कर सकें। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर एक एक क्वेश्चन देखते हैं फटाफट, उसका आंसर कौन सा आंसर सही है। बहुत बच्चों को इसका आंसर पता होगा कि हाँ कौन सा आंसर सही है, उनको एग्जाम में हो सकता है उनका स्कूल में उनको कॉपी भी मिल गया होगा टेस्ट का। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही था, गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन, अवतरणी। अवतरणी जो है गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, जैसे भागीरथी, सुरसरी, मंदाकिनी, ये सब हम आप लोग को बताए थे कि गंगा का पर्यायवाची शब्द वाला PDF भी सेंड कर दिए थे ग्रुप में। अगर ग्रुप में ज्वाइन नहीं है तो वहाँ पर ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, यहाँ देखिए 2 नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन धूल शब्द का पर्याय है। इनमें से कौन धूल शब्द का पर्याय है, धूल शब्द का पर्याय कौन हो जाएगा, ख रेणु, ऑप्शन ख इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर 3 नंबर क्वेश्चन है कि हर्ष शब्द का विलोम क्या है। हर्ष शब्द का विलोम क्या हो जाता है, हर्ष का विषाद विलोम हो जाता है, मतलब ऑप्शन ख क इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा 4 नंबर क्वेश्चन है, उत्थान, उत्थान का विलोम शब्द क्या है। उत्थान का विलोम शब्द क्या हो जाता है, पतन, ऑप्शन ख इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए 5 नंबर क्वेश्चन, आकृति शब्द का श्रुति भिन्नार्थक शब्द क्या है। श्रुति भिन्नार्थक शब्द क्या हो जाएगा, आकृति का क्या हो जाएगा, आकृति का क्या हो जाएगा, बनावट हो जाएगा, मतलब ऑप्शन क इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या है, <clears throat> यहाँ पर 6 नंबर क्वेश्चन है, तरनी और तरनी शब्द, शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है। एक इस तरनी का मतलब होता है सूर्य और इस तरनी का मतलब क्या हो जाता है, नाव, मतलब ऑप्शन घ इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए 7 नंबर क्वेश्चन है कि नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, पाठ के रचयिता कौन है। तो नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, ये पाठ का रचयिता कौन है, चपला देवी, का ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा 8 नंबर क्वेश्चन है, देवी मैना ने किस अंग्रेज सेनापति से सहायता की अपेक्षा की थी। तो किस अंग्रेज सेनापति से सहायता की अपेक्षा की थी, सेनापति हे। ठीक है, ऑप्शन ख इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए 9 नंबर क्वेश्चन है, रीढ़ की हड्डी नाटक की प्रमुख नायिका का नाम है। रीढ़ की हड्डी नाटक की प्रमुख नायिका कौन है, उमा, ऑप्शन ग इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए 10 नंबर क्वेश्चन, रीढ़ की हड्डी नाटक में नौकर का नाम था। रीढ़ की जो हड्डी है उस नाटक में नौकर का नाम क्या था? नौकर का नाम क्या था? रतन। ऑप्शन ग इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप लोग को कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन जैसे सर थॉमस हे के मैना पर दया भाव के क्या कारण थे, ये भी आप लोग को करवा दिए थे। देवी मैना की अंतिम इच्छा क्या थी, टेंशन नहीं लेना, इसका हम आंसर अभी भी फिर से एक बार दिखा दे रहे हैं, ठीक है। और यहाँ देखिएगा तेरह नंबर है कि अपनी बेटी की रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से किस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा करते हैं, वह उचित क्यों नहीं है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए, उसके बाद है रीढ़ की हड्डी एकांकी का क्या महत्व है, ठीक है। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि बालिका मैना ने सेनापति हे को हे को कौन कौन से तर्क देकर महल की रक्षा के लिए प्रेरित किया। फिर सोलह नंबर क्वेश्चन है रीढ़ की हड्डी शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए, ठीक है। चलिए अब इसका हम लोग आंसर फटाफट से देख लेते हैं। <clears throat> यहाँ देखिएगा, यहाँ पर सब्जेक्टिव टाइप का आंसर दिया हुआ है। जैसे पहला क्वेश्चन था कि सर थॉमस हे के मैना पर दया भाव के क्या कारण थे, तो इसका आंसर देख लीजिए। सर थॉमस हे के मन में एक छोटी सी बालिका के प्रति दया का भाव उत्पन्न हो गया क्योंकि वह एक छोटी ईमानदार और प्यारी बालिका थी। सर थॉमस हे स्वभाव से दयालु थे क्योंकि वे स्वयं एक पुत्री के पिता थे। ये इसका आंसर था, ये आप लोग को पहले भी करवा दिए थे, ठीक है। तो अगर आप नहीं किए तो इसको एक बार नोट कर लीजिए, आपका वार्षिक परीक्षा में आपको काम आ जाएगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं है वार्षिक परीक्षा अगर आपका ऑब्जेक्टिव होता है उसमें भी कहीं ना कहीं आपसे पूछ लिया फिर से क्वेश्चन आ सकता है जो आप लोग का इस Weekly Test में आया है, ठीक है। यहाँ देखिएगा दो नंबर क्वेश्चन क्या है कि देवी मैना की अंतिम इच्छा क्या थी, तो देवी मैना की अंतिम इच्छा क्या थी, मैना की अंतिम इच्छा अपने महल के भग्नावशेषों पर बैठकर रोने की थी। भग्नावशेषों का मतलब क्या होता है, टूटी फूटी कुछ बची हुई जैसे महल या कुटिया, ठीक है। तो ये जो महल नष्ट हो रहा था उसी में कुछ महल था उस पर बैठकर रोने का इच्छा था मैना को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा तीन नंबर क्वेश्चन कि अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से जिस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा करते हैं वह उचित क्यों नहीं है, तो उचित क्यों नहीं है उसका आंसर देख लीजिएगा। बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप अपनी बेटी उमा से सीधी सादी कम पढ़ी लिखी और कम बोलने बोलने वाली लड़की की तरह व्यवहार करने की अपेक्षा कर रहे थे। उनका ऐसा सोचना उचित नहीं है क्योंकि लड़की कोई भैर बैकरी या मेज कुर्सी नहीं होती, वो कोई कठपुतली भी नहीं होती जिसे हम अपने इशारों पर नचा सकें। ये भी आप लोगों को क्वेश्चन हम लोग करवा दिए थे, ठीक है। तो जो प्रैक्टिस सेट लाते हैं ना, प्रैक्टिस से जो Weekly Test के लिए लाते हैं उसको ज़रूर से ज़रूर आप लोग देख लीजिए। मॉडल सेट भी ला देते हैं उसको भी देख लीजिए, उसको देखिएगा, अच्छा से अच्छा नंबर स्कोर कीजिएगा। उसी प्रकार आप लोग का फाइनल एग्जाम के लिए भी आने वाला है, ठीक है। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए दो नंबर क्वेश्चन है, रीढ़ की हड्डी एकांकी का क्या महत्व है, तो रीढ़ की हड्डी एकांकी का महत्व क्या हो जाएगा, यह एकांकी स्त्री पुरुष समानता की पक्षधर है। लड़कियों के विवाह में आने वाली समस्याओं समस्याओं को समाज के सामने लाना, बेटियों के विवाह के समय माता पिता की परेशानियों को उजागर करना, ठीक है, ये इसका महत्व है। इसको आप लोग फटाफट से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। यह देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन है। पाँच नंबर क्वेश्चन है, बालिका मैना ने सेनापति हे को कौन कौन से तर्क देकर महल की रक्षा के लिए प्रेरित किया? तो इसका बहुत छोटा सा आंसर लिखा था, अगर आप वो भी लिख कर आए तो उसमें भी आप लोगों को पूरा नंबर मिला होगा, ठीक है। बालिका मैना ने ही सेनापति हे को महल की रक्षा करने के लिए निम्नलिखित तर्क दिए, जैसे अंग्रेजों के दोषी नाना साहब है, मकान का इसमें क्या दोष है, ठीक है। और यह स्थान मैना को बहुत प्रिय है। हम यही दो लिखवाए थे, एक लाइन और बढ़ा दिया आप लोग के लिए कि आप लोग का अगर फाइनल एग्जाम के लिए या अगर ये ऐसे में आप लोग का पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। चलिए इसका आंसर तीसरा देख लीजिए। अंत में मैना ने सेनापति हे को अपना परिचय देकर कहा कि वो उनकी पुत्री मेरी की सहेली है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देखिए छः नंबर क्वेश्चन है। छः नंबर क्वेश्चन है कि रीढ़ की हड्डी शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। तो यह शीर्षक एकांकी की भावना को व्यक्त करने के लिए बिल्कुल सही है। इस शीर्षक में समाज की सड़ी गली मानसिकता को व्यक्त किया गया है तथा उस पर प्रहार किया है, क्योंकि रीढ़ शरीर का मुख्य हिस्सा होता है, वही उसको सीधा रखने में मदद करता है। ये इसका आंसर है, बहुत अच्छा आंसर है। आप लोग इसको नोट कर लीजिए। आप लोग का ऑप्शन जो आप लोग का वार्षिक परीक्षा होने वाला है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है, ठीक है। अब बहुत बहुत आप लोग को धन्यवाद, आप लोग वीडियो को यहाँ तक देखें, साथ में शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के बीच जो दोस्त आप लोग के Weekly Test ने दिए हुए हैं या जो आप लोग का वार्षिक परीक्षा का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप लोग को बहुत जल्द सामाजिक विज्ञान जो है उसका भी आप लोग को वीडियो मिलना शुरू हो जाएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।